मैं doctor Jagdish Prasad Meena, assistant professor E F M आर्थिक प्रशासन एवं वित्तीय प्रबंध, गवर्नमेंट कॉलेज बांदीकुई। मित्रों, आज बीकॉम पार्ट सेकंड का जो फर्स्ट पेपर है राजस्थान में आर्थिक पर्यावरण, इसके अंतर्गत ग्रामीण विकास कार्यक्रम मूल्यांकन एवं प्रभाव के बारे में अध्ययन करेंगे। राजस्थान गांवों का प्रदेश है। सन 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की 68.8 परसेंट जनता गाँवों में निवास करती है। 2011 में राज्य में तिरालीस हज़ार दो सौ चौंसठ ग्राम बस्तियाँ आदि है। अखिल भारतीय स्तर से कम है, किंतु राज्य में अब भी गरीबी बहुत है। राज्य में ग्रामीण क्षेत्रों में व्याप्त गरीबी व बेरोजगारी को दूर करने तथा विकास के लिए लाभ सभी वर्गों तक पहुँचाने के लिए ग्रामीण विकास कार्यक्रम प्रारंभ किए गए हैं। ग्रामीण विकास कार्यक्रमों के प्रमुख उद्देश्य, main objectives of the rural development programme. राज्य व देश में ग्रामीण विकास के प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित है। फर्स्ट है, ग्रामीण जनता का जीवन स्तर उन्नत कर उसे विकास की मुख्य धारा में लाना। जब तक गरीबी दूर नहीं होगी, लोगों के जीवन स्तर में सुधार नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट है, ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी व बेरोजगारी दूर करना। आज के समय देश या प्रदेश में जो सबसे बड़ी समस्या है वो बेरोजगारी की है। तो गाँव में रोजगार के अवसरों का सर्जन करना होगा ताकि जिससे गरीबी दूर हो सके। औद्योगिक स्थापना करना, लघु कुटीर बड़े उद्योग आदि की स्थापना करना जरूरी है। यदि इन उद्योगों की स्थापना नहीं करेंगे तो गरीबी भी दूर नहीं होगी और बेरोजगारी भी दूर नहीं होगी। तो ग्रामीण विकास कार्यक्रमों में का जो प्रमुख उद्देश्य है ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी व बेरोजगारी दूर करना। नेक्स्ट है, ग्रामीण क्षेत्रों में विकास के लिए आवश्यक आधारभूत ढांचे का निर्माण करना।
जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं करोगे, यानी ग्रामीण क्षेत्र का समुचित विकास नहीं करोगे, तब तक ग्रामीण विकास की कल्पना करना व्यर्थ है। नेक्स्ट पॉइंट है, ग्रामीण क्षेत्रों में आवश्यक सामाजिक ढांचा जैसे शिक्षा, चिकित्सा, आवास, पेयजल, सड़क व परिवहन, संचार, बैंकिंग आदि का विकास करना। इन निम्नलिखित क्षेत्रों में विकास करना बहुत जरूरी है, जब जाके हम संपन्नता की ओर बढ़ेंगे। ग्रामीण क्षेत्र में निवेश बढ़ाकर रोजगार के अवसर सर्जित करना, इन्वेस्टमेंट करना, गरीबी क्षेत्रों को ढूंढकर जब तक उन पे निवेश नहीं करेंगे और निवेश नहीं करेंगे तो रोजगार का सर्जन भी नहीं होगा। तो ग्रामीण क्षेत्रों में निवेश बढ़ाकर रोजगार के अवसर सर्जित करना भी ग्रामीण विकास कार्यक्रमों का प्रमुख उद्देश्य है। ग्रामीण क्षेत्र में आय के अवसर बढ़ाना, जब इतने विकास कर दोगे तो डेफिनेटली गांव के लोगों का विकास संभव है। इन्हीं उद्देश्यों की पूर्ति के लिए राज्य में अनेक ग्रामीण विकास कार्यक्रम भी चलाए गए। समय समय पर इनमें आवश्यकता अनुसार कुछ कार्यक्रम बंद कर दिए गए, कुछ कार्यक्रमों का आपस में विलय कर दिया गया तथा कुछ कार्यक्रम जारी है। आवश्यकता अनुसार कुछ नए कार्यक्रम भी जोड़े जा रहे हैं। भारत में ग्रामीण विकास कार्यक्रमों की शुरुआत अंत्योदय कार्यक्रम से मानी जाती है, जिसे बाद में समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम का नाम दिया गया। यह अंत्योदय कार्यक्रम 1977 में राजस्थान के तात्कालिक मुख्यमंत्री श्री भैरों सिंह शेखावत द्वारा राजस्थान राज्य से ही प्रारंभ किया गया था। यदि बात करें तो ग्रामीण विकास के पुराने कार्यक्रमों का नाम दिया जा रहा है एवं नवीन कार्यक्रमों की विस्तृत व्याख्या की जा रही है। ग्रामीण विकास कार्यक्रम कौन कौन से चलाए जा रहे थे या चलाए जा रहे हैं? पहला अंत्योदय योजना, नेक्स्ट है समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम, नेक्स्ट है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, सूखा संभाव्य क्षेत्र कार्यक्रम, मरुस्थल विकास कार्यक्रम, ट्राइसेम, राष्ट्रीय ग्राम स्वरोजगार कार्यक्रम, ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम, जवाहर रोजगार योजना, जवाहर ग्राम समृद्धि योजना, रोजगार गारंटी योजना कार्यक्रम, ग्रामीण क्षेत्र में महिला व विकास कल्याण कार्यक्रम, दस लाख कुएँ की स्कीम, इंदिरा आवास योजना, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, बिखरी हुई जनजाति जनसंख्या कार्यक्रम, शहरिया विकास कार्यक्रम। राजस्थान में ग्रामीण विकास के बहुत से कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं जिससे कि राजस्थान का सर्वांगीण विकास हो सके। अब राजस्थान में विकास, ग्रामीण विकास कार्यक्रमों को चार भागों में बांटकर हम अध्ययन करेंगे, जिसमें पहला है ग्रामीण विकास के प्रमुख कार्यक्रम जो राजस्थान में चलाए जा रहे हैं। वर्ष 1999 में पहले से ही चले आ रहे ग्रामीण विकास के विभिन्न कार्यक्रमों का पुनर्गठन करके कुछ नए कार्यक्रम शुरू किए गए, जिनमें प्रमुख है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। नेक्स्ट है जवाहर ग्राम समृद्धि योजना। नेक्स्ट है संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना तथा प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। अब इनका प्रत्येक का विस्तृत रूप से अध्ययन करेंगे। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना अप्रैल 1999 से ग्रामीण विकास के विभिन्न कार्यक्रमों जैसे समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम आईआरडीपी, स्वरोजगार के लिए ग्रामीण युवाओं का प्रशिक्षण कार्यक्रम ट्राइसेम, ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं एवं बच्चों का कार्यक्रम, ग्रामीण दस्तकारों को उन्नत औजारों की कीट आपूर्ति का कार्यक्रम, गंगा कल्याण योजना तथा 10 लाख कुओं की योजना को मिलाकर ग्रामीण गरीबों के लिए स्वरोजगार का स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना एस जी एस वाई नामक एकल कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। अब ग्रामीण क्षेत्र के गरीबों के लिए स्वरोजगार का ये एकमात्र कार्यक्रम है।
अब स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना के उद्देश्य क्या है? क्या उद्देश्य रखे गए इस स्कीम का? तो इसके निम्नलिखित उद्देश्य हैं, गरीबी दूर करने के विभिन्न प्रयासों को केंद्रीय कर प्रभावी बनाना, सामूहिक ऋण के लाभों का पूंजीकरण करना, कार्यक्रमों की अधिकता संबंधी समस्याओं को दूर करना, ग्रामीण क्षेत्रों में स्वरोजगार के लिए लघु उद्योगों की स्थापना करना, ग्रामीण गरीबों को स्व सहायता समूह के रूप में संगठित करना, विभिन्न सरकारी, अर्ध सरकारी एवं गैर सरकारी एजेंसियों के प्रयासों का एकीकरण करना, बैंक ऋण एवं अनुदान राशि के मेल से ग्रामीण क्षेत्रों में आय उत्पन्न करने वाली परिसंपत्तियों का निर्माण करना।